Hello everyone, I hope everyone is doing well. So आज हम क्या पढ़ेंगे, जो हमारा आगे का कंसेप्ट है buffalo का, क्योंकि हमने buffalo टॉपिक ये चालू कर दिया था, अभी हम बेसिक पूरा कवर कर लिए था और एक बेसिक का जो टर्म है वो जो हमको पढ़ना है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इंटरव्यू में भी सवाल पूछा जा सकता है और एग्जाम में भी मार्क्स में, मतलब एक आध मार्क्स में या इस पर अगर आने की शक्यता है या आ, आ सकता है, ठीक है। तो आपको ये बेसिक सा टर्म्स है, आपको पता होनी चाहिए। और जैसे कि ये AFO के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि AFO जो नाबार्ड के, नाबार्ड का जो नाबार्ड नॉर्म्स होते हैं उसमें जो buffalo या cow का जो क्राइटेरिया दिया जाता है कि जो, जो भी farmer आता है, जो भी farmer आता है लोन लेने की कि मुझे cow चाहिए, buffalo चाहिए, तो जो AFO होता है उसका फर्ज होता है कि वो जो हमारा farmer है उसको, मतलब उसको है ना जो नाबार्ड नॉर्म्स में जो क्राइटेरिया दिया है ना उसके हिसाब से उसको जो है ना buffalo और cow क्या करे, खरीद के दे। मतलब जो कि है जैसे cow जो होती है वो ट्वेंटी साल तक उसका लाइफ स्पैन होता है, buffalo का पंद्रह से पंद्रह से बीस साल का लाइफ स्पैन होता है। तो हम उसकी age of first age of first calving जो होती है cow की वो तीन साल की होती है और buffalo की साढ़े तीन साल की होती है, ठीक है। उसके बाद उसका प्रोडक्टिव लाइफ स्पैन जो होता है दोनों के इसमें पाँच से सात साल होता है, सात साल होता है, ठीक है। अभी ये एज डिटरमाइन के लिए, डिटर्मिनेशन के लिए यूज़ की जाती है मेथड, ठीक है। अभी हमको पता रहना चाहिए तो उस, उसमें टेम्पररी टीथ कब तक आ, कब तक आते हैं, मतलब कितने दिन तक रहते हैं और कब तक रहते हैं, परमानेंट कब आने चालू होते हैं, ये सब हमको पता रहना चाहिए ताकि, ताकि हम आ, वो जो सही cow या buffalo हम क्या करें, उस farmer को जो मार्केट है उस वहाँ से उसको खरीद के दे सक दे सके और आइडेंटिफाई करके दे सकते, ठीक है। इसके बाद अभी आगे जाएँगे, जैसे कि हमने cow में देखा था कि आधे साल में दो दांत आते हैं cow को, कब आते हैं बट बट आते दो साल के बाद, क्योंकि दो साल तक तो उसको परमानेंट टीथ रहता ही नहीं है, मतलब परमानेंट टीथ नहीं रहता, मतलब टेम्परेरी टीथ रहते हैं। टेम्परेरी टीथ ट्वेंटी रहती है, परमानेंट टीथ थर्टी टू रहते हैं दोनों में भी, cow और buffalo में, ठीक है। इसके बाद जो हमारी buffalo है, cow में तो आधे साल के बाद दो, दो टी, दो दांत आते हैं, उसके बाद buffalo में ना एक साल का गैप है, ठीक है। कैसे तो आगे देखेंगे। अभी cow में क्या है ना, under two years old no permanent teeth, मतलब यहाँ पे कौन से टीथ है, टेम्पररी टीथ है। यहाँ पे भी under two year old no temporary teeth, मतलब यहाँ पे कौन से है, सॉरी नो परमानेंट टीथ, मतलब यहाँ, यहाँ पे कौन सा है, टेम्पररी टीथ है, ठीक है। अभी है ना दो साल की हो गई, दो साल छह महीने की हो गई तो cow, cow दो साल छह महीने की हो गई, उसको दो दांत आए, ठीक है। इसमें भी दो साल छह महीने की हो गई buffalo, उसको भी दो दांत आ गए, ठीक है। इसके बाद छह महीने के बाद, दो साल छह महीने होने के बाद और छह महीने के बाद, मतलब तीन साल की जब हो जाएगी उसको कब कितने दांत आएँगे, चार दांत, मतलब इसमें दो आने के बाद और दो आ गए, छह महीने के बाद और दो आ गए। बट यहाँ पे buffalo, buffalo में एक साल के बाद आएँगे, जैसे दो साल छह महीने के बाद आए तो एक साल के बाद और दो दो आएँगे, तीन साल छह महीने के बाद और दो, मतलब चार दांत हो जाएँगे यहाँ पे, ठीक है। इसमें छह महीने का गैप है और इसमें एक साल का गैप है दो दो दांत आने के लिए, ठीक है।
जैसे कि हमने देखा था जो काऊ है हमारी उसमें एज ऑफ फर्स्ट काल्विंग जो होती है उसकी वो तीन साल की होती है। मतलब हमको जो farmer है उसको ऐसी काऊ खरीद के देनी चाहिए जो ढाई साल से या तीन साल के लगभग आस पास की हो, ताकि वो सही समय में एज ऑफ फर्स्ट काल्विंग भी कर सके और जो हमारे पाँच से सात जो प्रोडक्टिव जो लाइफ स्पैन है उसका वो भी हमको मिले और उस, उस उससे हमको प्रोडक्शन मिले अच्छा वाला, ठीक है। और वैसे कि buffalo में भी वो buffalo में एज ऑफ फर्स्ट काल्विंग जो होती है साढ़े तीन साल की होती है, ठीक है। और हमको याद रखना है अभी कैसे कि जब हमको ये आइडेंटिफिकेशन याद रखना है कि जो हमारी buffalo या cow है उसमें जब चार दांत आएँगे, कौन से परमानेंट वाले चार दांत जब रहेंगे उसमें हमको देखना है चेक करके कि परमानेंट वाले चार दांत है क्या उसमें। अगर चार दांत के हैं मतलब इसकी हम हम जो चूज करना चाहते हैं और हम वो जो cow और buffalo देख रहे थे वो बिल्कुल सही है, हमको इसी एज वाली cow या buffalo चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर हम ज़्यादा बूढ़ी ले लें, आठ दांत वाली ले तो वो कौन से काम की नहीं रहेगी ना, क्योंकि वो आठ साल के बाद तो बूढ़ी होने चल हो, होने वाली है, ठीक है। तो हमको कौन सी चार दांत वाली ही, चार दांत वाली मतलब उसके बाद भी उसके दांत आएँगे, मतलब चार दांत अभी उसके जो परमानेंट जो दांत है उसमें परमानेंट दांत जो चार है, चार नंबर के होने चाहिए, चार नंबर के होने चाहिए, मतलब चार उसमें जो cow है buffalo में उसमें चार परमानेंट टीथ होने चाहिए। ऐसी वाली cow या buffalo हमको क्या करनी है, चूज करनी है, ठीक है। अभी यहाँ पे ओल्ड कितने साल के बाद हो जाती है, आठ साल के बाद, आठ आठ टीथ आने के बाद, सॉरी मैंने यहाँ पे आठ साल बोला था पहले, तो वो छः ग्रेटर देन छः साल, मतलब छः साल के बाद वो बूढ़ी होती है buffalo, ठीक है। आठ साल के आ, आठ टीथ, आठ टीथ के आठ टीथ, आठ टीथ तक वो, मतलब आठ टीथ के बाद वो क्या होगी, आठ टीथ जब आए, आएँगे उसको तब वो अडल्ट रहेगी और आठ टीथ के बाद वो ओल्ड एनिमल कहा जाएगा, ठीक है। जब आठ टीथ होंगे तब छः साल की, ज़्यादा से ज़्यादा छः साल की रहेगी वो, ठीक है। और यहाँ पे cow में मोर देन फोर ईयर की है उसको हम क्या कहेंगे, ओल्ड एनिमल कहेंगे, ठीक है। और फोर ईयर तक आठ दांत होते हैं, आठ दांत तक उसको क्या कहेंगे, अडल्ट कहेंगे। अभी ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि जब अडल्ट cow या अडल्ट buffalo रहती है ना तो उसका एज कौन सा होता है, ठीक है, ये भी याद रख, ये भी याद रखना है हमको, ठीक है। और जब एज ऑफ फर्स्ट काल्विंग जब रहती है तब cow में कितने टीथ रहते हैं, तो चार, और यहाँ पे buffalo में भी एज ऑफ फर्स्ट काल्विंग में चार टीथ ही रहते हैं, ठीक है, ये हमको याद रखना है। इसके बाद हम देखेंगे ब्रीड्स ऑफ buffalo देखेंगे। ब्रीड्स ऑफ buffalo में कौन से कौन सी buffalo है, जैसे कि मुर्रा, सुरती, जाफराबादी, भादवरी, नीली रावी, मेहसाना, नागपुरी, पंढरपुरी, मारवाड़ी और तोड़ा, ये दस है। इसके बाद जैसे कि हमने देखा था ब्रीड्स ऑफ cow में, ब्रीड्स ऑफ cow में जैसे कि हमने देखा था कि अलग अलग ग्रुप ने डिफ्रेंशिएट किए थे, जैसे लॉन्ग हॉर्न वाली अलग, लॉन्ग ईयर वाले अलग, नॉर्थ इंडियन साइड के जो व्हाइट है वो अलग, मतलब ब्रॉड फेस वाले, नैरो फेस वाले, ऐसे हमने डिफ्रेंशिएट किए थे।
जैसे डार्फ ब्रीड मतलब छोटू सी जो थी वो, ऐसे हमने अलग अलग क्या किए थे डिफ्रेंशिएट मतलब ग्रुप किए थे। उसी तरीके से जो हम buffalo के भी ग्रुप पढ़े हैं, उसमें है Murrah group, Gujarat group, Uttar Pradesh group, central India group और साउथ इंडिया ग्रुप। अभी हमारा पूरा इंडिया में मुर्रा ग्रुप भी है, गुजरात साइड का है, ये उत्तर प्रदेश साइड का है, ये सेंट्रल इंडिया का है मतलब बीच में का, और ये साउथ इंडियन साइड के जो ब्रीड है वो है, ठीक है। यहाँ पे अभी मैंने बहुत अच्छे से ट्रिक के साथ और बहुत सटीक की सटीक तरीके से यहाँ पे मेंशन किया है कि आपको कैसे याद रखना है, ठीक है। अभी मुर्रा ग्रुप में आपको क्या याद रखना है, मैन के जी, मैन के जी याद रखना है, मतलब जैसे कि M for Murrah, N for Nili Ravi, K for Kondi, J for Godavari G for Godavari, ठीक है। इसके बाद जो गुजरात ग्रुप है उसमें आपको या क्या याद रखना है, जेम्स, जो चॉकलेट होती है वो ऐसी ऐसी वाली, वो जेम्स याद रखना है आपको, Gujarat Gems, Gujarat group Gems, ऐसे आपको याद रखना है। अभी जे से, अभी आपको है ना, आपने अगर इंग्लिश लर्न किया ना तो आपको ये भी याद नहीं करना पड़ेगा कि जे से क्या आता है, जे से क्या आता है, ठीक है। आपको पता ही होगा जे से एक ही है जो जाफराबाद, जाफराबादी होती है वो जे से। एम से याद रखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे एम से मुर्रा भी है, एम से मेहसाना भी है, तो आपको ये याद रखना पड़ेगा कि कौन से ग्रुप में मेहसाना लिया है, एम फॉर मेहसाना कौन से ग्रुप में लिया है और एम फॉर मुर्रा कौन से ग्रुप में लिया है, ठीक है, ये याद रखना पड़ेगा। फिर अभी गुजरात ग्रुप में ये मेहसाना है, एस, एस फॉर सुरती, ये हुआ हमारा Gems, Gujarat is equal to Gems, ठीक है। अभी Uttar Pradesh, Uttar Pradesh, Uttar Pradesh is equal to teddy. अभी आप ऐसे भी याद रख सकते हो, ठीक है। जो है ना गुजरात, गुजरात वाले लोगों को ज़्यादा जेम्स अच्छे लगते हैं ऐसे करके, ठीक है। उत्तर प्रदेश वाले लोगों को टेडी अच्छा लगता है, तो T for Terai, D for Dharwari, ऐसे याद रखना है, ठीक है। इसके बाद सेंट्रल इंडिया ग्रुप है ना, ये आपको दो चार बार पढ़ोगे कि याद हो जाएगा, क्योंकि ये आपको ज़्यादा, ये स्पेशली ये जो ऊपर के वो डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो बाकी के उड़ते हैं, जो बाकी के रहते हैं, वो सब ये सेंट्रल इंडिया ग्रुप में आते हैं, जैसे कि नागपुरी, पंड, सेंट्रल में कौन से कौन से, जैसे कौन से कौन से स्टेट होते हैं उसके हिसाब से ये सब दिए हुए, ठीक है। नागपुरी, पंढरपुरी, मंदा, जेरंगी, कोल्हांडी, संबलपुर, ये सब है। उसके बाद साउथ इंडियन ग्रुप में सिर्फ दो आते हैं, ठीक है। एस टी, एस टी बस याद रखना है आपको, एस टी बस, अभी ये बस का तो कुछ काम नहीं है यहाँ पे, पर बस एस टी बस आपको ऐसे याद रखना है कि south India group, south India की तरफ है ना ट्रेन वगैरह जाता नहीं, सिर्फ एस टी बस ही जाती है, ऐसे आपको याद रखना है। एस से साउथ कैनेरा, कैनरा बैंक होती है, उससे आपको याद रखना है साउथ कैनेरा। और टी फॉर तोड़ा, अभी यहाँ पे ये भी याद रखना है, यहाँ पे टेढ़ी जब आएगा कि यहाँ पे हमको तराई लेनी है, और यहाँ पे टी जब आएगा तो हमको तोड़ा लेना है। तो ये south India, south sorry south Canara जो है वो कर्नाटका की है, और ये तोड़ा जो है ये तमिलनाडु की है। इस तरीके से आपको याद रखना पड़ेगा, और हम ऐसे ही आ, मतलब जो कुछ शॉर्ट फॉर्म लेके हम ऐसे ही याद रखेंगे और पढ़ेंगे। देखना आप, आप ऐसे बिना आ, इसके शॉर्ट फॉर्म्स शॉर्ट फॉर्म से याद करके देखो कि क्या किसका आता है, आपको बिल्कुल भी याद नहीं रहेगा। बट आप ये एक दो बार भी पढ़ लो ना कि पढ़ लोगे, एक बार, एक दो बार भी ये पढ़ लोगे ना ये शॉर्ट फॉर्म और आप याद करने की कोशिश करोगे कि जैसे क्या था, वो कौन सी ग्रुप में थी, आपको अच्छे से याद हो जाएगा और ये ध्यान भी रहेगा, ठीक है। अभी आपको है ना, जब भी कभी आपको फिर से रिविजन करनी पड़ेगी, आपको ये भी नहीं पढ़ने की जरूरत होगी कि ये यम फॉर नीली रावी होती है, ऐसा कुछ पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ या, याद रखना है कि मुर्रा ग्रुप मुर्रा ग्रुप है, मैन केजी रहेगा, गुजरात ग्रुप है, जेम्स याद रखना है, उत्तर प्रदेश है, टेड़ी याद रखना है, सेंट्रल इंडिया है, ये आपको सिर्फ पढ़ लेना है एक बार। साउथ इंडिया ग्रुप आएगा तो मेरे को एस टी बस याद रखनी है, ये सब आपको ऐसे हो जाएगा। जैसे कि देखो मेरे को भी याद हो गया है, मैंने ये खुद मैंने बनाया जो यहाँ पे ये जो शॉर्ट ट्रिक है ना, ये मेरे को मेरे को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा था इसमें कि मैं कैसे याद रखूँ, क्योंकि मुर्रा ग्रुप में कौन सी आ रही है मेरे को तो याद ही नहीं हो रहा है। मैं, मैंने ना सच्ची में पहले इसे डायरेक्ट डायरेक्ट ही मतलब रट्टा ही मार रही थी कि मुर्रा ग्रुप में मुर्रा आएगी, नीलरावी, कुंडी आएगी, बट दूसरे दिन मैं भूल जाती थी, मेरे को याद ही नहीं रहता था। तो फिर मैंने ये शॉर्ट ट्रिक बनाई और ये शॉर्ट जो है ये शॉर्ट फॉर्म बनाई, इससे मेरे को फट से याद होता है। जैसे मुर्रा ग्रुप आता है मेरे को याद आता है मैन के जी है, एम फॉर मुर्रा है, जो मुर्रा ग्रुप में नाम है वही मुर्रा, एम फॉर मुर्रा है, एन फॉर नीली रावी है, के फॉर कुंडी है, जे फॉर गोदावरी है। उसके बाद गुजरात आता है तो गुजरात के मेरे को याद आता है कि जेम्स, गुजरात वाले लोगों को जेम्स ज़्यादा अच्छा लगता है, मीठा ज़्यादा अच्छा लगता है तो वो जेम्स है। उसके बाद जाफराबादी, मेहसाना, सुरती याद आता है। उत्तर प्रदेश वाले लोगों को टेडी ज़्यादा या, टेडी ज़्यादा पसंद है तो तराई और धारवारी। सेंट्रल इंडिया ग्रुप में पंढरपुरी, नागपुरी, मंदा, जयरंगी, कोलहांडी, संबलपुर, ये आप दो चार भी बार पढ़ लोगे ना, आपको जैसे कि ऑप्शन में दिखेगा तो फट से क्लिक हो जाएगी ये कौन से इसमें है, ठीक है। क्योंकि इस सब के तो हमने शॉर्ट फॉर्म कर लिए, सिर्फ यही बिना शॉर्ट फॉर्म वाले हैं, तो ये हमको याद रखने के लिए इजी हो जाएगा। उसके बाद साउथ इंडिया आता है तो मेरे को एस टी बस याद आती है, एस फॉर साउथ कैनरा और टी फॉर टोडा, क्योंकि एस से तो साउथ कैनरा है, साउथ तो यहाँ पे ही है। अभी है ना यहाँ पे मेहसाना है, मुर्रा है, कैसे याद रखना है आपको, मैं इसमें भी एक ट्रिक बताती हूँ। अभी यहाँ पे एम कैसे याद रखना है, यहाँ पे मुर्रा आएगा तो ये मुर्रा ग्रुप है ना, डायरेक्ट रिलेशन होता है कि ये मुर्रा ग्रुप है तो एम फॉर मुर्रा ही होगा, और यहाँ पे मतलब यम का कुछ है ही नहीं तो ये मेहसाना होगी। ऐसे आपको याद रखना है। आई होप आपको समझ में आया होगा और आई होप आपको ये शॉर्ट ट्रिक भी पसंद आई होगी, ठीक है। सो आज का हम यही एंड करते हैं। Thank you so much.